tibia fibula fracture kitne din me judta hai, kitne din में हम नॉर्मल हो सकते हैं, fracture में हमको क्या खाना चाहिए, हमारे पैर का कोई fracture हुआ है तो मैं आपको ये जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ कि टीबिया और फिबुला यानी कि हमारे पैर की ये वाली haddi अगर टूटी है तो ये kitne din me judti hai और जो है ऑपरेशन बेस्ट रहता है या वैसे बेस्ट रहता है कि बिना ऑपरेशन के अगर ये जुड़वाएं तो। तो दोनों ही ये सवालों पे मैं आपके ऐसे सवालों पे बात करने वाला हूँ। बाकी फ्रेंड्स मैं आपको बताऊँ आप मेरे से कैसे बात कर सकते हैं कॉल पे। तो सिंपली fracture kitne din me judta hai, सबसे ज़्यादा सवाल लोगों के यही हैं कि मेरे पैर का कोई fracture हुआ था या हाथ का कोई fracture हुआ था। तो मैं बात करने वाला हूँ पैर के fracture पे। तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि पैर का fracture kitne din me judta hai, उससे पहले कि fracture में ऑपरेशन हुआ है या फिर बिना ऑपरेशन के ये जो है पैर का fracture जोड़ा जा रहा है। तो दोनों चीज़ों में समय ऊपर नीचे होता है। देखिए fracture बेस्ट रहता, वो प्लास्टर बेस्ट रहता है या ऑपरेशन, इस पर भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर कोई tibia fibula का fracture हुआ है तो आमतौर पे जो, जो टीबिया होती है, टीबिया में प्लेट लगाई जाती है और अगर दोनों चीज़ों का कोई fracture हुआ है तो फिबुला अपने आप से वैसे आमतौर पे जुड़ जाती है, क्योंकि उसका जो है वो अगर अपनी जगह पे है तो वो जुड़ जाती है। टीबिया में ही surgery करके जो प्लेट लगाई जाती है या जो है कोई रॉड लगा के जो है उसको सपोर्ट दिया जाता है। तो ये तो सर्जिकल मेथड हो गया। इसके अलावा बिना जो है ऑपरेशन के प्लास्टर किया जाता है, तो कच्चा प्लास्टर और पक्का प्लास्टर किया जाता है। कच्चा प्लास्टर जो है kitne din का रह-, रहता है ये मैं आपको बता दूं। कच्चा प्लास्टर 10 दिन तक का, 10 से 15 दिन तक रहता है, वो सूजन घटाने के लिए होता है। इसके बाद जो पक्का प्लास्टर लगाया जाता है 35 दिन का या 45 दिन तक के लिए, वो दिन अगर पैर fracture उसमें जुड़ रहा है तो उसके बाद डबल उतार के प्लास्टर लगा दिया जाता है। इसके अलावा fracture में क्या खाना चाहिए, मैंने ऑलरेडी आई बटन पे आके वो वीडियो बनाए हैं, जाके देखिए मैंने खाने में क्या-क्या बताया है। उस वीडियो में मैंने पूरी डिटेल बताई कि आप fracture में क्या खा सकते हैं, क्योंकि fracture को जोड़ने में हमारी जो है डेली के लाइफस्टाइल में खाना बहुत ज़रूरी है। हमको क्या खाना चाहिए, ऐसी डाइट जो कि हमारे fracture को जल्दी जोड़ती है। तो जाके आप आई बटन पे देखना एंड स्क्रीन कार्ड पे। इसके अलावा फ्रेंड्स fracture जुड़ता kitne din में है, मैंने आपको बताया आमतौर पे fracture 2 से 3 महीने में टीबिया और टीबिया का जुड़ जाता है। फिबुला थोड़ी जल्दी जुड़ जाती है क्योंकि फिबुला जो है उसको सपोर्ट मिल जाता है तो जल्दी जुड़ जाती है बाकायदा। इसके अलावा जब चलने की बात करें तो 5 से 6 महीने के बाद पेशेंट चलने लगता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि मेरा fracture तो अभी तक जुड़ा ही नहीं, मेरे को तो 6-7 महीने हो गए सर। लेकिन मैं आपको बता दूं, इसमें हम लोग कई बार कुछ मिस्टेकें करते हैं और कई बार हर किसी की बॉडी अलग-अलग तरह की होती है, तो सब लोगों के लिए बिल्कुल समान समय नहीं होता है। लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगा, हम लोग अगर अपनी लाइफ स्टाइल को सही कर दें तो fracture में भी जल्दी जुड़ सकता है।
वो कैसे जुड़ सकता है? हम अपने खाने में अच्छी डाइट को लेंगे तो जुड़ सकता है। अगर हम कोई अल्कोहल का सेवन कर रहे हैं तो fracture डिले जुड़ सकता है, और fracture जो है लेट होगा तो फिर हमारी बोन जुड़ने में जो थोड़ी समस्या होती है, जैसे कि हमको टेंशन होती है कि हड्डी जुड़ेगी या नहीं जुड़ेगी। इसके अलावा हमको एक सवाल और जो कि बहुत लोगों के दिल में होता है कि वो लोग बेड रेस्ट पे रहते हैं जब तक उनके कोई सिकंजा लगा दिया जाता है या फिर कोई जो उनके ऑपरेशन करके प्लेट या प्लास्टर लगा दिया जाता है, तो वो लोग ज़्यादातर बेड रेस्ट पे रहते हैं। तो उन लोगों के लिए ऐसा खाना खाना चाहिए जिससे कि उनका शरीर में वजन ज़्यादा ना बढ़े। इससे उनको चलने में थोड़ा पेन हो सकता है और उनको दिक्कत महसूस हो सकती है कि अब उनका शरीर में फैट बढ़ गया है। ऐसी डाइट का जरूर सेवन करना चाहिए जो हमारे शरीर में लगे और हमें पोषक तत्व की जो पूर्ति करे। बाकी खाना क्या है वो आई बटन पे एंड स्क्रीन कार्ड पे मैंने बोला, देख लीजिए। इसके अलावा जो हमारे चलने की लाइफस्टाइल कब से शुरू हो जाती है, पाँच से छः महीने के बाद हमारा जब पैर में कोई स्टिफनेस नहीं होती, सूजन नहीं होती, जकड़न नहीं होती, तो हम नॉर्मल चल के जो है उसको हम हल्के हल्के जॉगिंग करके जो है हल्के हल्के टाइम बढ़ा के जो हम रनिंग भी कर सकते हैं। तो एक साथ रनिंग तो नहीं कर सकते, पहले हमें वॉक कर मतलब वॉकिंग करनी होती है, चलना पड़ता है, कई बार लंगड़ाहट आती है, लंगड़ाहट को ठीक करना पड़ता है, physiotherapy करानी पड़ती है, एक्सरसाइज करानी पड़ती है, उसके बाद जाके हमारी लाइफ नॉर्मल हो जाती है। तो फ्रेंड्स, बाकायदा मेरे से कॉल पे बात करने के लिए मैंने अपना लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके मेरे से अपॉइंटमेंट लेके आप भी डायरेक्ट कॉल पे बात कीजिए। जिस टाइम चाहें उस टाइम को आप सिलेक्ट करेंगे, उस टाइम पे आपकी मेरे से बात हो जाएगी। तो बहुत ही सिंपल मेथड है, जाके आप फॉर्म को भरिए और मेरे से अभी कॉल पे बात कीजिए। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए देते रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ आई बटन वाली वीडियो को देखना, क्योंकि आपके बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो मैंने प्ले लिस्ट में कवर किए हैं और आप मेरे से कॉल पे वो सवाल करेंगे, शायद मैंने उन वीडियो में कवर कर लिए हैं। जाके आप उन वीडियो को देखिए। मिलता हूँ किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।